आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बनाई जाती है बैंगन से और ये एक बंगाली रेसिपी है। बहुत जल्दी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बढ़िया सा साफ़ बैंगन ले लें और अब इसे पतले टुकड़ों में कट करना है। तो सबसे पहले मैं इसका हल्का सा छिलका रिमूव कर दे रही हूँ और उसके बाद इक्वली एक शेप में इन सारे बैंगन के पीसेस को कट कर लेंगे। जिस शेप का ये बैंगन है उसी शेप में मैं इसे कट कर रही हूँ। इस तरह से ये पीसेस देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगते हैं। आप चाहे तो इसका जो ऊपर डंडल है उसे रिमूव करके उसके बाद इसे गोल टुकड़ों में कट कर सकते हैं। पर अगर आप इस ढंग से कट करेंगे तो इसकी शेप पूरी बैंगन की तरह ही आएगी, जो देखने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं ये सारे पीसेस कट करती जा रही हूँ और आप देख सकते हैं ये पीसेस ना ही बहुत ज़्यादा पतले हैं और ना ही बहुत ज़्यादा मोटे। मैंने बैंगन को कट करने से पहले ही अच्छे से धो लिया था। अगर आप चाहें तो इस टाइम भी इसे धोकर रख सकते हैं। तो सबसे पहले इन सारे पीसेस को मैं इस बाउल में रख ले रही हूँ और अब डालेंगे इसमें मसाले। सबसे पहले मैं ले रही हूँ लहसुन। ये एक छोटा चम्मच है, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। लहसुन डालने के बाद अब लेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। ये भी एक छोटा चम्मच या दो हरी मिर्चों के करीब है। अब डाल देंगे ड्राई मसाले। तो मैं सबसे पहले ले रही हूँ नमक, आधा छोटा चम्मच। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लें। नमक डालने के बाद अब लेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर मैं ले रही हूँ आधा छोटा चम्मच। अब लेंगे लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच। ध्यान रखें कि आपने हरी मिर्च भी इसमें डाली है। और साथ ही ले लेंगे गरम मसाला। ये एक चौथाई चम्मच है। बहुत ही हल्का सा गरम मसाला इसमें डालना है और इसे मिक्स करेंगे। साथ ही मैं ले रही हूँ एक चम्मच के करीब सरसों का तेल। सरसों का तेल डालने से ये जो मसाले हैं ये बहुत ही आसानी से इन पीसेस में कोट हो जाते हैं। अब इन पीसेस को हल्का सा क्रिस्पी करेंगे। इसके लिए मैं ले रही हूँ बेसन। तो ये दो बड़े चम्मच यहाँ पर बेसन डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी ये पीसेस बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर आप चाहे तो एक चम्मच के करीब पानी इस पर स्प्रिंकल कर दें। ऐसा करने से ये जो पीसेस हैं इनमें ये बहुत ही आसानी से सारे मसाले की कोटिंग हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लेयर लग चुकी है इन पीसेस में। ऐसे ही पीसेस हमें चाहिए हैं, ये बहुत ही क्रिस्पी बन जाते हैं, एक बराबर इनमें सारा मसाला लगा हुआ है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, यानी कि गैस की तरफ।
गैस पर मैंने भारी तले का एक तवा रखा है और तवा जैसे ही गर्म हो जाता है, इसमें मैं ले रही हूँ सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। और अब जो हमने पीसेस कोट करके रखे हैं, वो एक एक करके इसमें रखते जाएँगे। शुरू में फ्लेम को लो रखना है और जब पीस दोनों ओर से अच्छे से पक जाएँ, उसके बाद इसे मीडियम फ्लेम में पका लेना है। तो यहाँ पर मैं लो फ्लेम में इसे पका रही हूँ। तीस से चालीस सेकंड के बाद इसे फ्लिप कर लेंगे। तो एक साइड से ये पक चुका है और अब इसे दूसरे साइड भी पका लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा तेल डालकर इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो इसे कम तेल में भी बना सकते हैं। ये कम तेल में भी बहुत ही जल्दी, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व करें, ये बहुत ही बढ़िया लगता है। झटपट बनने वाली ये पाँच मिनट की सब्ज़ी है जो बहुत ही सबको बढ़िया लगती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तवे को मैं हल्का सा सब तरफ घुमा दे रही हूँ ताकि तेल जो है वो एक बराबर सब तरफ घूम जाए और फ्लेम अभी भी आप देख सकते हैं लो पर ही मैंने इसे रखा हुआ है। आप देख सकते हैं मैंने शुरू में फ्लेम को एकदम लो रखा है और लो फ्लेम में इन पीसेस को अच्छे से पकाया है। रेसिपी बहुत ही आसान है। सबसे पहले बैंगन के पीसेस को कट करके उसे बेसन, लहसुन, हरी मिर्च और कुछ मसालों के साथ अच्छे से कोट किया गया है और उसके बाद इसे हल्का सा शैलो फ्राई किया है सरसों के तेल में। यहाँ पर मैंने फ्लेम को हल्का सा मीडियम कर दिया है। अब इन पीसेस को अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। तो फ्लेम को यहाँ हल्का सा तेज़ रखते हुए इन्हें दोनों ओर से अच्छे से क्रिस्प कर लेंगे। दोनों ओर उलटते पुलटते हुए अच्छे से पका लेंगे ताकि ये बहुत ही क्रिस्पी से बन जाएं। गर्मा गर्म इन्हें अगर खाया जाए तो ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो जब कभी आपको कोई सब्ज़ी बनाने का न मन करे तो झटपट बनने वाली ये सब्ज़ी आप ट्राई करें, आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पर मैंने इन्हें अच्छे से पका लिया है और अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दे रही हूँ। कम तेल में बनने वाली बैंगन की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और अगर ट्राई करने के बाद आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे आप ज़रूर क्लिक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.